बड़ी संख्याओं की समझ, सेंस अफ लार्ज नंबर्ज हलो दोस्तों, इस वीडियो में आपका स्वाकत है आज हम बड़ी संख्याओं के बारे में जानेंगे सोनू, तुम क्या पढ़ रहे हो? दीदी, मैं मुंबई की जनसंख्या के बारे में पढ़ रहा हूँ तो बताओ, मुंबई की जनसंख्या कितनी है? मुंबई की जनसंख्या एक करोड नब्य लाग है पर दीदी, ये करोड क्या होता है? बताती हूँ, पर पहले तुम यह बताओ कि पाँच अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? 99,999 सही कहा, और अगर इस संख्या में एक चोड़ दें तो क्या बनेगा? 100,000 सही जवाब, और 100,000 को हम क्या कहते हैं? एक लाख बिल्कुल सही जवाब लाख संख्या लिखने के लिए हम इस तालिका का इस्तिमाल करती हैं एकाई, दहाई, सैक्ड़ा, हजार, दस हजार, लाख और दस लाख एक लाख छे अंकों वाली सबसे चोटी संख्या है क्या तुम बता सकते हो कि 6 अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? हाँ, 9,99,999 और 7 अंकों वाली सबसे छोटी संख्या क्या होगी? 10,00, अच्छा, अब बताओ 7 अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? आप चाहें तो वीडियो को यहां रोग कर सोच सकती है 99,9999 और अगर इसमें हम एक जोड़नें तो क्या बनेगा? 100 लाख सही जवाब अगर हम 100 बार एक लाख को जोड़ें तो हमें 100 लाख मिलता है जिसको हम एक करोड भी कहती है अच्छा दीदी दीदी मुझे लगता है कि यहाँ आठंकों वाली सबसे छोटी संख्या है सही कहा सुनू दीदी पर यहाँ तो बहुत बड़ी संख्या हुई पर इतनी बड़ी संख्या को हम कहां इस्तिमाल करते हैं? अच्छा बताओ, क्या तुम्हें पता है इस साल के मेले में कितने लोग आए थे? कितने दीदी? इस साल के मेले में पंद्रह करोर लोग आए थे अरे वाह, इतने सारे लोग, फिर तो वहाँ बहुत भीड होई होगी पर दीदी, इतनी बड़ी संख्या को लिखना तो बहुत ही मुश्किल होगा नहीं सोनू, बिल्कुल नहीं, लाग संख्या तो तुम्हें लिखने आती है न? हाँ दीदी, लाग संख्या लिखने के लिए हम इस तालिका का इस्तिमाल करते हैं हाँ, तो बस इसके आगे करोड और दस करोड लगा देते हैं देखो, ये हुए एक करोड अब देखो, पंदरा करोड कैसे लिखोगे? पताओ सोनू, इसमें कितने शून्य है? साथ, बिल्कुल सही, पर इतने सारे शून्यों में चक्कर मत खाचाना तो दीदी, क्या पंदरा करोड सबसे बड़ी संख्या है? नहीं सोनू, अगर हम बीस करोड की बात करें तो वहां पंदरा करोड से बड़ी संख्या है उसी तरह पचीस करोड इनसे भी बड़ी संख्या होगी सबसे बड़ी संख्या कौन सी है ये हम नहीं बता सकते लेकिन नौ अंकों वाले सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी इसके बारे में हम सोच सकते है दोस्तों इस वीडियो में हमने करोड के बारे में जाना धन्यवाद